अबर नगर के बाद उत्तरप्रदेश के अबरार नगर पर एक्शन की तेयारी चल रही है लखनौ के एक हजार मकानों पर बुल्डोजर तलाया जाएगा पंत नगर समेत कई इलाकों का सर्वेश शुरू किया गया है कुकुरेल रिवर फ्रंट विक्सित करने के लिए ये सर्वेश किया जा रहा है बताया जा रहा है कि लखनौ में रहीम नगर अबरार नगर पंत नगर में अगर बुल्डोजर एक्शन हुआ तो इससे 20,000 से ज्या पंत नगर पहुंची जहां सर्वेश का काम शुरू हो गया है घरों पर लाल मिशान लगा दिये गए हैं आपको दिखाते हैं ग्राउंड रिवर रहीम नगर अबरार नगर पंत नगर में करवाई करने की बात कर रहा है और तमाम इलाकों में सर्वेश किये गया है आपको म लिए कह रहा है कि इन तमाम मकानों को यहां से हटाया जाएगा बकायदा इसके लिए घरों पे क्रोस के निशान में बनाए गया है और आपको दिखाते हैं कि इतनी दूरी तक जो पूरे मकान है यह देखिए कि बड़े मकानी सेरियां बने हुए है और यहां लडिये का दा हमारा यह घुट बनी है बो नाले में बना रखे हैं तो रोड के उन तुड़वा रहे हैं जो बने बनाए घर तोड़ रहे हैं यह बताई हैं हम लोग कहा जाएंगे आपके पास रिष्टी है हर कागज जो कागज सरकार मांगे और वो कागज मैं दूँगी निकाल के सारे क कागज है मेरे पास फिस सरकार ऐसा क्यों कर रही है यह बताई है लगता कि इस तरह की जिसने अवैद घूसित किया यह अब है हमारे पास सारे कागज है बैद मकान है हर चीज है तो अबैद कैसे हो गया यह बताई है यह देखिए इस डॉकुमेंट है रजिट्रिक पेपर है और यह इनका बड़ा मकान है और यह कहरे हैं कि यह लीगल है अब इन्हें इतने सालों बाद अबैद किस आधार पे कहा जा रहा है जबकि सारे डॉकुमेंट से यह तनी महिलाई यहाँ पे हैं सबके हाथों में डॉकुमेंट से यह तमाम लोग इस बात का विरोध कर रहे ह कि सरकार इस तरह से जाती नहीं कर सकते इतने सालों से इस इलाके में रहते हैंais पूरा एक सुसाइटी है, जिन्होंने पूरे इस इस इलाके को बसाया है उसके बावजूद अब इन पर इस तक की कारवाई क्यों हो रही हैा यह सवाल परिशान कर रहा है बाद तस्वीरे दिखाते हैं पूरे मुहले की किस तरह से कैसे मकार यहां बने हुए और कैसे यह करवाई हुरी है सर्वे टीम आती है हमारे गाजी वीला घर है उसके आगे मंदिर है पांच मंदिर से सर्वे करते हुए आती है नाले के उधर की तरफ जाती है और उसके बाद उसी के पांच दिन बाद आती है वहां से लाल निसान लगाते हुए कि इसके भीतर के सारे घर तूटने है इतने कि लगा है वहां से नशनल हाइवे में भी हमारे नाले की 30 मीटर प्रॉपटी गई है ठीक है तो उन्होंने वो सब चीजे नहीं नापी है उनका सीधा कहना है कुछ भी पूछने पर उन्होंने हमारे लोगों को धक्का दिया जिसका वीडियो वाइरल हुआ है कि सबके घर में CCTV कैमरे लगे हुए और धक्का देते कुछ नहीं बदाते कहते हैं आप जाईए फाइट करिए आपको 6 साल का समय दिया जा रहा है आठ साल का समय दिया रहा है आप लोगों मुता तुमा करिए